Hello my beautiful friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए ये सबसे छोटे वाले लड्डू गोपाल जी के लिए जो है बहुत ही प्यारी सी तीन कलर की ड्रेस लेके आई हूँ। रोज़ फ्लावर में जो है ये मैंने ड्रेस बनाई है। ये ड्रेस जो है मैंने ज़ीरो और एक नंबर साइज़ के kanha ji के लिए बनाई है। आप इस ड्रेस को किसी भी साइज़ के kanha ji के लिए बहुत आसानी से बना सकते हैं। वीडियो में मैंने बताया है कि अगर इससे बड़े साइज़ की बनानी है तो घेरे को आपने किस तरह से बढ़ाना है, तो आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। ये जो लास्ट का राउंड है, ग्रीन और पिंक कलर से जो राउंड है, ये हर ड्रेस में सेम रहेगा। जो चेंजेस होंगे वो सिर्फ घेरे में होंगे। तो मैंने बताया है कि किस तरह से आपने ये घेरा इसका बड़ा और छोटा करना है। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने ग्यारह नंबर क्रोशिया हुक यूज़ किया है और बेबी वूल यूज़ की है। इसमें मैंने डबल क्रोशिया स्टिच यूज़ किया है। ये ड्रेस देखने में जितनी प्यारी लग रही है, इसको बनाना उतना ही इजी है। तो चलिए जल्दी से जो है kanha ji की ये प्यारी सी ड्रेस जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इंस्टा पे मुझे फॉलो करें, मेरा फेसबुक पेज लाइक करें। इन सभी का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए जल्दी से जो है kanha ji की ये प्यारी सी ड्रेस जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने इस ड्रेस की चोली बना ली है, इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से ये चोली बना लें। नेक्स्ट जो है हम इसका घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ स्लीव्स के नीचे से जो है हमने इसका घेरा बनाना स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। तो सेम ही स्टिच पे जो है ये दो डबल क्रोशिया होंगे। अब नेक्स्ट स्टिच पे जो है हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये एक हो गया, सेम ही स्टिच पे एक और बना लेते हैं, दो डबल क्रोशिया। अब नेक्स्ट स्टिच पे भी जो है दो डबल क्रोशिया, ये एक हो गया और नेक्स्ट पे फिर से बना लेंगे एक और डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया। तो चोली के लास्ट में जो है ये मेरे पास सिक्सटीन स्टिचेस थे। सिक्सटीन स्टिचेस पे जो है हम हर स्टिच पे जो है दो दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये जो है राउंड के लास्ट में मेरे पास थर्टी टू डबल क्रोशिया आएंगे। हर स्टिच पे जो है हम दो दो डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से, ये देखिए। तो इसी तरह से जो है हर स्टिच पे जो है आप ये दो दो डबल क्रोशिया बना लें, राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको स्टार्टिंग में जो हमने तीन चेन ली थी उसकी थर्ड चेन पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और जो है नेक्स्ट वाले स्टिच पे जो है हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक बार हो गया, सेम उसी जगह पे एक बार फिर से बना लेते हैं दो डबल क्रोशिया। अब नेक्स्ट स्टिच पे जो है एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, उससे नेक्स्ट स्टिच पे जो है दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस राउंड में जो है हमने एक डबल क्रोशिया छोड़ के अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज करना है। यहाँ पे हमने दो बार बनाया। अब नेक्स्ट में जो है हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, उससे नेक्स्ट में जो है हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया छोड़ के जो है हम अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज करेंगे। इस राउंड में जो है हमने पहले एक बार बनाया, फिर दो बार, फिर एक बार, फिर दो बार, फिर एक बार, फिर दो बार। तो इसी तरह से जो है आप ये वाला राउंड भी कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको हमने स्टार्टिंग में जो तीन चेन ली है उसकी थर्ड चेन पे जो है हम इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देंगे। अब एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और नेक्स्ट में जो है एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये दो बार जो है हमारे एक एक डबल क्रोशिया हो गए। उससे नेक्स्ट में जो है हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बार हो गया, सेम इसी जगह पे एक बार और बना लेंगे दो डबल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट में जो है एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, उससे नेक्स्ट में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और उससे नेक्स्ट में जो है दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस राउंड में जो है हम दो डबल क्रोशिया के बाद जो है अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज करेंगे। यहाँ हमने दो बार डबल क्रोशिया बना लिया, तो नेक्स्ट में जो है हम एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे, उससे नेक्स्ट में जो है एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे और नेक्स्ट में जो है हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया छोड़ के जो है अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज करेंगे, ये इस तरह से। ये देखिए, तो देखिए जब हमने स्टार्ट किया था तो सबसे पहले हमने हर स्टिच पे जो है दो दो डबल क्रोशिया बनाए, फिर नेक्स्ट में जो है हमने एक डबल क्रोशिया छोड़ के अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज किया, फिर नेक्स्ट में जो है हमने दो के बाद जो है अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज किया। इसी तरह से जो है नेक्स्ट में हम तीन के बाद डबल क्रोशिया इंक्रीज करेंगे, फिर चार के बाद, फिर पांच के बाद। तो जितना भी बड़ा घेरा आप जो है इस तरह से बनाना चाहते हैं आप बना लें। पहले हमने एक के बाद इंक्रीज किया, फिर दो के बाद, फिर तीन, फिर चार, पाँच, छः। तो इसी तरह से जो है आपका ये घेरा बढ़ता जाएगा। और अगर बीच में आपको कहीं भी लगे कि जो है घेरे में जो है झोल आ रही है, घेरा जो है लूज हो रहा है, तो आप स्टिचेस थोड़े दूर दूर भी बढ़ा सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे दो के बाद जो है अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज किया, नेक्स्ट में तीन के बाद डबल क्रोशिया इंक्रीज करेंगे, फिर चार के बाद, फिर नेक्स्ट में अगर आपको लगे कि झोल आ रही है तो आप पांच के बजाय छह के बाद भी जो है डबल क्रोशिया इंक्रीज कर सकते हैं।
जहाँ भी आपको लगे कि आपके घेरे में झोल आ रही है तो आप स्टिचेस जो है थोड़ा दूर दूर बढ़ा लें। ये देखिए इस तरह से। तो इसी पैटर्न से जो है आप जितना भी बड़ा घेरा बनाना चाहते हैं बना लें। मैं ये ज़ीरो और एक नंबर साइज के कान्हा जी के लिए ड्रेस बना रही हूँ, तो मैं इसके तीन ही राउंड बनाऊंगी और इसके बाद जो है मैं इसका दूसरा डिज़ाइन स्टार्ट करूंगी। आप अगर इससे बड़े साइज में बना रहे हैं तो इसी पैटर्न से जो है बड़ा घेरा आप बना लें, जितना भी बड़ा आप बनाना चाहते हैं बना लें। ये देखिए टोटल जो है मैंने इसके एक दो तीन चार राउंड बनाए हैं। सबसे पहले जो है मैंने हर स्टिच पे दो दो डबल क्रोशिया बनाए, फिर एक डबल क्रोशिया के बाद अपना डबल क्रोशिया इंक्रीज किया, फिर दो के बाद डबल क्रोशिया इंक्रीज किया। लास्ट राउंड में जो है मैंने तीन के बाद डबल क्रोशिया इंक्रीज नहीं किया, मैंने बीच बीच में जो है इसमें जो है स्टिचेस को बढ़ाया है। तो टोटल जो है लास्ट राउंड में मेरे पास ये सेवेंटी टू स्टिचेस आए हैं। मैंने जो है ये देखिए दस दस स्टिचेस के बाद यहाँ पर मैंने जो है दस स्टिच के बाद अपने जो है डबल क्रोशिया बढ़ाया है, फिर मैंने यहाँ पे आठ के बाद अपना डबल क्रोशिया बढ़ाया है, फिर दस के बाद, फिर यहाँ नेक्स्ट में जो है मैंने छः के बाद भी बढ़ाया है। तो इसी तरह से बीच बीच में जो है मैंने डबल क्रोशिया बढ़ाया है, जिससे मेरे पास लास्ट राउंड में जो है ये सेवेंटी टू स्टिचेस आए हैं। अब नेक्स्ट जो है हम अपना नेक्स्ट राउंड स्टार्ट करेंगे। धागा जो है मैंने ये कट कर लिया है। नेक्स्ट जो है इसमें मैं ग्रीन कलर का धागा जो है ऐड करूंगी। तो सबसे पहले जो है हम यहाँ पे एक नॉट बना लेंगे इस तरह से। अब धागे को जो है यहाँ पे हमने सिक्योर कर लेना है, ज्वाइन कर लेना है यहाँ पे इस तरह से। एक बार जो है हम स्लिप स्टिच कर लेंगे ताकि धागा जो है हमारा अच्छे से सिक्योर हो जाए। अब एक दो तीन चार पाँच, पांच चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। ये जो हमने पांच की चेन ली है, तीन जो है हमने ये डबल क्रोशिया की हाइट के लिए ली है और दो जो है हमने चेन स्पेस के लिए ली है। तो इस तरह से जो है ये वी स्टिच बनेगा। अब नेक्स्ट के जो है हम दो स्टिच स्किप करेंगे, एक दो, दो स्किप कर देंगे और थर्ड में जो है हमने डबल क्रोशिया बना लेना है इस तरह से। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। फिर एक दो, दो स्टिच जो है स्किप करेंगे और थर्ड में जो है हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाना है। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हम डबल क्रोशिया बनाएंगे तो ये वी स्टिच आएगा। और हर वी स्टिच के बीच में जो है हमने दो दो स्टिच स्किप करने हैं। यहाँ पे हमने वी स्टिच बनाया, डबल क्रोशिया, दो चेन, डबल क्रोशिया, फिर हमने दो स्टिच जो है स्किप करने हैं और थर्ड में जो है हमने ये देखिए एक दो, ये दोनों हमने स्किप कर दिए और थर्ड में जो है हम यहाँ पे वी स्टिच बनाएंगे, डबल क्रोशिया, फिर एक, दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये इस तरह से हर वी स्टिच के बीच में जो है दो दो स्टिच जो है हम स्किप कर लेंगे। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको स्टार्टिंग में जो हमने ये पांच चेन ली थी उसकी first second third, third chain पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। ये इस तरह से आएगा, ये देखिए। अब देखिए क्या करना है, ये जो हमारा फर्स्ट वाला वी स्टिच है सबसे पहले हम यहाँ पे एक चेन लेंगे और जो ये फर्स्ट वाला हमारा वी स्टिच है उसमें हमने सिंगल क्रोशिया कर देना है। ये इस तरह से यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया कर लिया। अब ये जो हमारा नेक्स्ट वाला वी स्टिच है ये देखिए, अब यहाँ पे ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये इसका राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है। तो यहाँ पे सबसे पहले राइट साइड में जो है हमने यहाँ पे पांच बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये एक बार हो गया, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया और पांच डबल क्रोशिया। ये पांच बार डबल क्रोशिया बना लिया हमने इस तरफ। अब देखिए इसको इस तरह से करेंगे और यहाँ जहाँ पे हमने ये वी स्टिच बनाया था, ये देखिए मैं नज़दीक से दिखाती हूँ, यहाँ पे हमने ये वी स्टिच बनाया था तो यहाँ पे हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। सेम उसी जगह पे जिस स्टिच पे जो है हमने वी स्टिच बनाया था सेम उसी जगह पे जो है हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये इस तरह से आएगा, ये देखिए मैं दिखाती हूँ, ये इस तरह से, इस तरह से जो है ये इसका वर्क आएगा। अब यहाँ देखिए ये जो वी स्टिच का हमने राइट साइड पे पांच डबल क्रोशिया बना दिए थे, उसी तरह से जो है लेफ्ट साइड पे भी जो है हम पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बार, दो बार, तीन बार, चार डबल क्रोशिया और लास्ट में एक और बना लेंगे पांच डबल क्रोशिया। तो टोटल जो है हमने यहाँ पे बारह डबल क्रोशिया बनाए और ये इस तरह से आएगा, इस तरह से हाफ सर्कल जो है सेमी सर्कल में जो है ये आएगा इस तरह से, ये देखिए। अब देखिए नेक्स्ट क्या करेंगे, जो नेक्स्ट वाला वी स्टिच है उसमें हमने सिंगल क्रोशिया कर देना है। एक वी स्टिच में जो है हम इस तरह से जो है बारह डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक में जो है हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर देना है। अब नेक्स्ट वाले जो है ये वी स्टिच में हम आते हैं, ये देखिए ये वी स्टिच है, ये इसका right side left side, right को भी जो है हमने पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं, लेफ्ट में भी पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं और यहाँ नीचे जो है दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो सबसे पहले राइट साइड में जो है हम यहाँ पे पांच बार डबल क्रोशिया बना लेते हैं, एक, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया और पाँच डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे जहाँ पे हमने ये वी स्टिच बनाया था, जिस स्टिच के ऊपर जो है हमने ये वी स्टिच बनाया था, सेम उसी स्टिच के ऊपर यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे हमने ये वी स्टिच बनाया है तो यहाँ पे ही हम जो है दो बार डबल क्रोशिया बना लेते हैं। एक बार हो गया, एक बार और बना लेते हैं दो डबल क्रोशिया। अब ये देखिए, अब ये जो है वी स्टिच का लेफ्ट साइड है तो इस पे भी जो है हम पांच बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये एक बार डबल क्रोशिया हो गया, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया और पांच डबल क्रोशिया। तो टोटल ये जो है बारह डबल क्रोशिया आएंगे ये इस तरह से। और नेक्स्ट वाले वी स्टिच में जो है हमने इसको सिंगल क्रोशिया कर देना है। एक वी स्टिच में जो है हम ये इस तरह से जो है बारह डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक में जो है हमने सिंगल क्रोशिया करना है। ये देखिए, ये इसका राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है। यहाँ पे भी जो है हमने पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं और इस तरफ भी जो है हमने पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं। टोटल दस हो गए और दो जो है हमने यहाँ पे बनाने हैं जहाँ पे हमने ये वी स्टिच किया था। तो टोटल जो है एक वी स्टिच में जो है हम बारह डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट वाले वी स्टिच में जो है हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, ये इस तरह से। तो ये इस तरह से आएगा, ये देखिए। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे स्टार्टिंग में देखिए जो हमने वी स्टिच से स्टार्ट किया था वहाँ पे हमने जो ये एक चेन ली थी उस चेन पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन करके यहाँ पे इस तरह से स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है। और यहाँ पे एक चेन लेकर जो है ये ग्रीन वाला धागा जो है हम यहाँ पे कट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे जो है दूसरा धागा जो है ज्वाइन करेंगे। तो देखिए किस तरह से जो है हमने धागा यहाँ पे ज्वाइन करना है। तो देखिए सबसे पहले अब यहाँ पे हमने नॉट लगा लेनी है इस धागे में। अब देखिए हमने क्या करना है, ये देखिए ये जो हमने इस तरह से ये हाफ सर्कल सेमी सर्कल बनाया है, इसके ऊपर का जो स्पेस है ये देखिए आपको लूप नज़र आ रहा होगा, तो इस पे जो है सबसे पहले हम इसको ज्वाइन कर लेंगे ये इस तरह से। अब यहाँ पे हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस चेन लेनी है। और ये देखिए अब जो है हम क्या करेंगे, एक दो, दो चेन स्किप करके थर्ड वाली चेन पे जो है हमने तीन बार डबल क्रोशिया बनाना है। थर्ड चेन पे जो है हम तीन बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। दो, सबसे पहले जो है हमने ये दस चेन ली, फिर दो चेन स्किप करके थर्ड में जो है तीन बार डबल क्रोशिया बना लिया। अब नेक्स्ट में भी जो है तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये एक, दो और तीन। फिर उससे नेक्स्ट चेन पे पे जो है हम तीन बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। हर चेन पे जो है हमने तीन तीन बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये जो हमने चेन ली है उस पे जो है हमने हर चेन पे जो है तीन तीन बार डबल क्रोशिया बनाना है। सबसे पहले हमने दस चेन ली, फिर दो चेन स्किप करके जो है हमने थर्ड में जो है तीन डबल क्रोशिया बनाए और उसके बाद जो है हर चेन में जो है हम तीन तीन बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ लास्ट तक जो है आप ये तीन तीन डबल क्रोशिया बना लें हर चेन में। तो ये देखिए इस तरह से जो है मैंने हर स्टिच पे जो है ये तीन तीन डबल क्रोशिया बना लिए। अब देखिए क्या करेंगे, इसको इस तरह से जो है हमने फोल्ड करना है। तो इस तरह से जो है ये रोज़ टाइप में देखिए जैसे रोज़ की पेटल होती है उस तरह से जो है ये बन के आएगा इस तरह से। अब इसको यहाँ पे सेम इसी जगह पे जहाँ से हमने स्टार्ट किया है सेम उसी जगह पे जो है हमने इसको सिंगल क्रोशिया कर देना है, ये इस तरह से। ये देखिए अब एक दो तीन, तीन चेन लेंगे। अब ये देखिए इन दोनों पेटल्स के बीच का जो स्पेस है, यहाँ पे जो हमने ये वर्क किया था इन दोनों के बीच का स्पेस है, जिस वी स्टिच में जो है हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाया था सेम उसी जगह पे जो है हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे तीन चेन लेकर। फिर से एक दो तीन चेन लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हमने जो है इसको सिंगल क्रोशिया करना है। फिर एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस, दस चेन लेंगे। अब दो चेन जो है स्किप कर देंगे और थर्ड में जो है हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। जैसे हमने पहले किया था सेम वैसे ही करेंगे। हर चेन में जो है हमने तीन तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो इसी तरह से जो है आप यहाँ तक जो है ये तीन तीन बार डबल क्रोशिया बना लें। ये देखिए यहाँ तक जो है मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब इस तरह से इसको राउंड में हम करेंगे और ये जो जहाँ से हमने स्टार्ट किया है, ये देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, चेन ली थी हमने, तो सेम इसी जगह पे जो है सिंगल क्रोशिया कर देंगे। अब एक दो तीन, तीन चेन लेनी है। अब ये देखिए ये जो हमने वी स्टिच पे जो है यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था, इस वी स्टिच के ऊपर जहाँ पे हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाया था इस सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो है हमने सिंगल क्रोशिया करना है तीन की चेन लेकर। फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे। अब नेक्स्ट वाले कली में आएंगे, जो ये हमने इस तरह से सेमी सर्कल बनाया था ये यहाँ पे इसके ऊपर जो ये स्पेस है यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया करना है तीन की चेन लेकर। फिर दस बार जो है हम चेन बनाएंगे, फिर दो चेन स्किप करके हर चेन स्पेस में तीन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये इस तरह से। तो ये इस तरह से आएगा। तो सभी में जो है आप इसी तरह से ये कर लें। तो इसी तरह से जो है ये आप पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे ये देखिए मैंने इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर लिया। अब एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और यहाँ पे हमने जहाँ पे ये वी स्टिच में जो है सिंगल क्रोशिया बनाया था, इसी सिंगल क्रोशिया के ऊपर जो है हमने एक सिंगल क्रोशिया बना लेना है। फिर तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, और जहाँ से हमने ये स्टार्ट किया था वहाँ पे इसको हमने जो है स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है, ये इस तरह से। और फिर एक चेन लेकर वर्क को जो है हम अपने क्लोज कर देंगे। इस धागे को जो है हम यहाँ पे कट कर लेंगे और धागे को पीछे की तरफ सिक्योर कर देंगे। अब ये जो हमने फ्लावर्स बनाए हैं इनको हमने सेट कर लेना है। अगर ये आपके इस तरह से उठे उठे से आए तो आप नीडल की हेल्प से भी जो है इस तरह से इनको अटैच कर सकते हो। इस तरह से यहाँ पे रखकर जो है आप इनको अटैच कर सकते हो। इसके ऊपर इस तरह से रखा और नीडल की हेल्प से जो है इसको हमने अटैच कर लेना है। अदरवाइज़ ये ऐसे भी ठीक आ जाते हैं, लेकिन अगर आपके ठीक ना आए तो आप नीडल की हेल्प से जो है इनको अटैच कर सकते हो। तो ये देखिए kanha ji की ये प्यारी सी ड्रेस जो है बनकर तैयार हो गई है। आप भी ज़रूर एक बार ट्राई करें, बहुत आसान है ये बनाना। देखने में जितनी प्यारी लग रही है इस ड्रेस को बनाना उतना ही इजी है। तो ज़रूर आप भी एक बार ये ट्राई करें। वीडियो मेरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि आपको kanha ji की ड्रेस की ये वीडियो कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.